नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो TNVL का स्टेज लिग का लास्ट मुकाबला होने वाला है इसके बारे में डेटेल से इस मुकाबले के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं लेकिन दोस्तों यदि आप अभी तक हमारी चैनल पर नए हो तो चै के लिए थोड़ी सी मदद कर रही है दोस्तों वो भी especially spinner के लिए आपने देखा होगा spinner power play में गेंदबाजी करने के लिए और wicket भी चटका आती है फास्ट वाल एक इतनी ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कर रहा है, पावर पले में इतने की स्पिनर कर रहा है, आपको बैनी को बारे में पता होगा ही होगा, सेम बैन उपर जो की चेपक का ग्राउंड है, वहीं पर सभी मुकाबले होने वाले हैं, यह दोस्तों इसका ओवराल रेकॉर्ड है, लेकि का कोई रेल नहीं निकला, तो संभफ्ता जो टीम टॉस जीतेगी, आपके लिए पहले गेंदबाजी करती की नजर आ जाएगी, जो भी टीम है दोस्तों वो प्रफरेंस देगी पहले गेंदबाजी को, तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर एबरेज की बारे में, 149 आपके इसके आसपास स्कोर देखने को मिल सकता है, या तो आपके लिए 152, 160 देखने को मिल सकता है, मतलब 140 से 160 तक आपके लिए स्कोर देखने को मिल सकता है, हाला कि दोनों ही टीमों की बलेबाजी अच्छी है, तो संभफ्ता यदि थोड़ी अच्छी बलेबाजी हो जाए, तो टार्गेट उपर भी जा सकता है आप विकेट एनलाइसिस करते हैं दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो 319 विकेट अभी तक के खेले गए 26 मुकाबलों में गिरें हैं मतलब 10 से 12 विकेट जी यहां दोस्तों 10 से 12 विकेट हर एक मुकाबले में आपके लिए गिरते हैं तो जादा ही इंपेक्ट डाल रहे हैं और यहां पर इस सुनर आपके लिए शुरवात में गेंदवाजी करते हुए नजर आ रहा है और वो विकेट भी निकाल रहा है अथा नहीं कि वो विकेट नहीं निकाल रहा हूँ चाहे आपने कल का मेच देखा हो या फिर आपके ने पर तो जोइन कर लिजेगा लिंक आपको डिस्कंपिपक्शन में मिल जाई किकम की आफ्टर ट्वास जो कनफर्म टीम होती है जा कैप्टन 24 जिया दोस्तों कैप्टन 22 सह Ihnen सहेथ वो आपके लिए टेलीगराम पर ही मिलती है तो प्लीज आपसे पहले चेपक के बार इनbers से ल долларов यदि दोस्तों यह मैच जीतते हैं तो यह टोपर ही रहेंगे, यदि आपके लिए यह मैच हारते हैं, तो इनके लिए तीन नम्मर या चार नम्मर पर खिसक सकते हैं, लेकिन क्वालिफाई अल्रेडी सेमी फाइनल के लिए कर चुके हैं, अब बात करने दोस्तों इनके बारे नो नो रन बना करें फैल जरूर हुए हैं कौसिक गांधी आप देख सकते हो 45 रन और 64 रन दो इनिंग्स अच्छी खेल कर दियों उसके बाद इन्होंने 10 रन का स्कूर किया लेकिन प्लेयर सांधार हैं आप इन्हीं अपने टीप में ट्राई कर सकते हो दोस्तो एक बात और मै यहाँ पास सुजाए सुजाए ने लाश्क मुकाबला खेला और नौरन बनाए इससे पहले कि मुकाबले एक दो मुकाबले इन्होंने में से जरूर किये थे अब साइन किस ओर के बारे में बात की जाए तो आप इनका देख सकते हो एक मुकाबला खेले चार विकेट निकाल सकता है दोश्टो तो गेंधवाजी तो अच्छी ए पर रहा है इस पर गेंधवाज है दोस्तो लेपटार म लेप्टार मिस्विनर है और लेपक से ही बल्लेबाजी भी ये करते हैं तो आप बिल्कू डेफिनेटलि इन्हें अपनी टीब में ट्राई कर सकते हो और Grand League में आप इने as a Captain Vice Captain जरूर ट्राई नहीं करिएगा उसके अलाबा राज गोपाल सतीस लास्ट मुकाबले में सांदार इन्होंने इनिंग्स खिल कर दी 64 रन के लेकिन गेंदवाजी इन्होंने नहीं की याद रखेगा दोस्तो गेंदवाजी नहीं की अल्राउंडर सेक्षन में आपके लिए नजर आ जाएंगे उसके बाद दोस्तो इन्होंने 8 रन की इनिंग्स के लिए उसके बाद 11 रन कोई विकेट नहीं यदि लास्ट की इनिंग्स नहीं की निकाल दी जाए तो दोस्तो बल्ले से तो इतना कुछ खास नहीं किया था लेकिन एक मैच में गेंदवाजी से 5 विकेट जरूर निकाली थी यहां दोस्तो 5 विकेट निकाली थे टीटॉन टीम 5 विकेट आपने बहुत ज़्यादा महत्व के रखते हूं उसके अलाबा हरीश कुमार लाश्ट मुकाबले में 15 विकेट 15 विकेट बनाएं मातर साथ बॉलों में और दो विकेट भी 7 में इनोंने चटका है उसके अलाबा आप देख सकते हो यहाँ पर 6 विकेट 27 विकेट मतलब विकेट तो इनोंने निकाले हैं अच्छी खासी इन्होंने बल्लेबाजी भी किये हिटिंग की है, जी यां दोस्तो जब हिटिंग का मौका आया है, तो हिटिंग जरूर की है, और गेंदबाजी तो ये पूरी करने बाले हैं ही हैं, उसके आदाब आप देख सकते हैं यहां पर सौनु यादब का, सौनु यादब लाश्ट में मुकाबले में सातरण एक विकेट, इससे पहले दोस्तो दो विकेट, एक विकेट और विकेट नहीं नहीं मिले थी, ऐस आप वॉलरी है, आप इन्हें ट्राइक करेंगा, अलेक्जेंडर आप यहां पर देख सकते हो, एक विकेट लिकाला लाश्ट मुकाबले में, और दोस्तों इससे पहले का मुकाबला इन्हें खिलाया नहीं गये था, और आप यहां पर देख सकते हो, कुछ खास उनने प्रुफ्मेश नहीं किया, जिस हिसाब का इनका नाम है दोस्तों उस हिसाब चे इन्होंने प्रमेंस करकर नहीं दिया उसके लाब बात की जाए सिद्धार्थ के बारे में सिद्धार्थ का आप यहाँ पर देख सकते हो एक विकेट चार विकेट उसके पहले विकेट नहीं मिला विकेट नहीं मिला मतलब इतना खास प्रोवेंस करकर इन्हों नहीं नहीं दिया और दोस्टो यहाँ पर संदीब बोरियर यादि खेलेंगे तो भी आपके लिए टेलिगराम पर अपडेट कर दिया जाएगा नहीं खेलेंगे तो भी आपके लिए टेलिग्राम पर अप्रिट कर दी जाएगी तो पिलीज आप टेलिग्राम जलू जोइन कर लेज़ें क्योंकि दोस्तो अल्रेड़ी क्वालिफाइड कर चुकी यह सेमी फाइनल में तो सायद इन्हें फिर आराम दे दिया जाए क्योंकि आपने देखा होगा सेकंड लास्ट मुकाबले में यह थोड़ी से इन्जर्ड हुए थे इसकी बज़ए से इन्हें आराम दिया जा सकता है अब बात करने दोस्तों यहाँ पर आपके लिए रूवी ट्रिकी बोरियस की बारे में हाला कि अल्रेड़ी यह भी क्वालिफाइड कर चुकी है यह दोस् आपके लिए टीम में चेंजिस देखने को मिल सकता है तो आपके लिए ग्रेलिक के लिए सांदार दोस्तों यह मैच होने वाला है उसके अलाबा आप दोस्तों टेलिग्राम से जरूर जोड़ जाएगा लिंक डिस्कप्शन में मिल याएगी क्योंकि आफ्टर टोस्त जो फ जो पर मिल जाएगी साथ भी न है अच्छी बले वाजी कि पहले ही मुकाबले में 70 बन उसके बार 42 लेकिन उसके वाद भूद सोरे शव्यो नहीं कर पाएं आप दोस्तों क्या करते हैं वे कशूर करते हैं या नहीं करते हैं दोस्तों विकिट पर बहुत कुछ इंपोडेंट फिलियर आपके लिए हो सकते हैं तो आप इन्हें अपने टीम में ट्राइब कर सकते हो अधन खान का देख सकते हो एक मुकाबले में नोने 50 लगाई है उसके बाद इनोने इतना अच्छा प्रोमेंस नहीं किया स्टार्ट मिला दो मुकाबलों में 26 रन के साथ लेकिन ज्यादा बड़े इनिंग्स उसे कनवर्टे नहीं किया पाए एंटोन इदास ये आपके लिए गेंदबाजी के साथ भी कमाल करती है नहीं आजाएंगे आप यहां पर देख सकते हो 24 रन एक विकेट फिर 12 रन विकेट नहीं मिला और फिर विकेट नहीं मिला मतलब गेंदबाजी इतनी प्रभाप साली नहीं की है लेकिन बल्लेबाज अच्छे हैं दोस्तों हेडिंग के लिए जो लेट हेडिंग होती है टीम में जो एज़ा फिनिसर जरूरत पड़ती है उसके लिए काफी सांदार बल्लेबा एक विकेट तो बल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपिलिटिव में ट्राइब कर सकते हो और एज़ा कैप्टन वाइस कैप्टन भी ऑप्सन यहां पर चुन सकते हो उसके लाबा राहिल सहा का आप देख सकते हो दो एक विकेट दो विकेट और फिर विकेट नहीं मिला पिर एक विकेट सर्वन कुमार ने भी अच्छी जयंदवाजी की है उसके अलाबा मतीम बना इन्हें आप बिल्कुल ट्राइ कर सकते हो और इंपोडेंट फिलियर में आप इन्हें रख सकते हो सुनील से हमको सायद मौका ना मिले इनकी जगे दोस्तो किसी और को मौका यहा पर दिया जा सकता है वो अपडेट आपके लिए टेलिग्राम पर आफ्टर टॉस मिल जाएगी तो फिलिज आप टेलिग्राम जरूर जोइन करने तो चलिए बात करते हैं हमारी ड्रेम 11 टीम के बारे में तो सबसे पहले बेकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में चर्चा कर ल पांच नमर पर लेकिन दोस्तो प्रुमेंस करकर गनेश ने अच्छा दिया है यदि आप ट्राइ करना चाहेते हो तो कर सकते हो आप अवाइड करना चाहेते हो तो क्योंकि हर एक मुकाबले हम अच्छी इनिंग्स खिल कर दे रहा हैं दोस्तो और यहां पर साध्विक ऑपन करते हुए ने जल आ जाएंगे सुरवात में दो इनिंग्स अच्छी के लिए दी दोस्तो लेकिन उसके बाद इतना अच्छा प्रुमेंस नौने नहीं किया था तो इन दोनों को फिलाल की स्थी मैं ट्राइ करूँगा मैं आप गनेश को थोड़ा सा आवाइड करकर चल रह यदि आप लाश्क में वीडियो नहीं देखते हो तो जरूर देखना उसके अलावा महमत खान को मैं अपनी टीम में ट्राइ करूँगा आपके पास ऑप्सन है सोजे को आप ट्राइ कर सकते हो सिर्फ घ्रैल लिक में इसमल लिक में बिल्कुल ट्राइ मत करना सिब को आप ट इनकी अच्छी है उसके अलावा इतना अच्छा प्रोमेस करकर रहें नहीं दिया इनको मैं अपने टीम में ट्राइ कर रहा हूं बात करें यहां पर बॉलिंग सेक्शन के बारे में उससे पहले एम सिधार्थ को आप एज़ा बॉलर अपने ट्राइ कर सकते हो हरी स्पुमार है और सुम्रा एक उच्छ आपके लिए ओप्शन है यहां पर दोस्तों आप इनके अपनी टीम में एज़ा बॉलर ट्राइ कर सकते हो बल्लेबाज ने तो बिलकुल इनके बल्लेबाजी के हिसाफ से बिल्कुल ट्राइ नहीं मत करना अब बात करते हैं दोस्तों यहां पर ब करते हैं अब बात करते हैं दोस्तों यहां पर केप्टन बाइस के बारे में बात करें तो नायायन जग्दिसन अच्छव अप्चन है आपके लिए ऐजा केप्टन बाइस केप्टन निदेश राजगोपाल साधनर अपशन हो जाता है तो गया तो प्लीज आप टेले गराम जरू जोइन कर ले, लिंक आपको टेलिग्राम की वीडियो को डिस्किप्शन में मिल जाएगी दोस्तों यादि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है चैनल को सस्क्राइब कर लेना है बेड़ी दुखने के लिए धन्यवाद